जय श्रीमन नारायण हरि। दोस्तों, बृहनारदीय पुराण में धर्मराज स्वयं राजा युधिष्ठिर से कहते हैं, हे राजन, जो श्री vishnu तिथि यानी ekadashi तिथि को भगवान vishnu की गंध और फूल से पूजा करते हैं, वो हजारों जन्मों के पापों से मुक्त होकर श्री vishnu पद को प्राप्त होता है। ऐसे ही परम पावनी ekadashi है jyaekadashi, इस जो माघ शुक्ल पक्ष ekadashi तिथि को आती है। इस ekadashi को bhaimiekadashi भी कहा जाता है। इस ekadashi को पालन करने वाले सभी जीव के प्रत्येक पाप नष्ट हो जाते हैं और वे श्री vishnu पद को प्राप्त होते हैं। तो चलिए इस परम पावनी ekadashi जो माघ मास में आती है उसकी पौराणिक कथा श्रवण करते हैं। एक समय राजा युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा, हे जनार्दन, माघ मास में शुक्ल पक्ष में कौन सी ekadashi आती है, उसके आराध्य देव कौन है और इसका क्या महत्व है, कृपया विस्तार पूर्वक वर्णन करें। प्रश्न का उत्तर देते हुए भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे राजन, माघ मास में शुक्ल पक्ष को आने वाली ekadashi को jyaekadashi या bhaimiekadashi कहते हैं। यह ekadashi सभी पापों को हरण करके मोक्ष देने वाली है और इसके पालन से जीव को पिशाच योनि प्राप्त नहीं होती। इस प्रकार कहते हुए भगवान ने jyaekadashi की कथा प्रारंभ की। एक समय देवताओं के राजा इंद्र पारिजात से सुशोभित नंदनवन में अप्सराओं के साथ विहार कर रहे थे। गंधर्वों के नायक इंद्रदेव ने उस दिन नंदनवन में गीत और नृत्य संगीत का समारोह किया। वहां उपस्थित गंधर्वों में पुष्पदेन, चित्रसेन और चित्रसेन के पुत्र प्रमुख थे। चित्रसेन की पत्नी का नाम था मालिनी और उन दोनों के एक पुत्री उन दोनों की एक पुत्री थी जिसका नाम था पुष्पदंती। गंधर्व पुष्पदंत का पुत्र माल्यान भी वहां देवराज इंद्र के सभा समारोह में उपस्थित था और जैसा सामान्यतः होता है, माल्यवान और पुष्पवंती एक दूसरे के प्रति आकृष्ट हो चुके थे। वे दोनों भी अन्य गंधर्वों के साथ देवराज इंद्र को प्रसन्न करने हेतु नृत्य और गायन करने आए हुए थे, लेकिन एक दूसरे में आसक्ति के कारण उनका ध्यान गायन और नृत्य के प्रति कम किंतु एक दूसरे के प्रति आकर्षण में ज़्यादा था। इसका परिणाम स्वरूप ये हुआ कि उन दोनों के गायन और नृत्य में त्रुटियां आने लगी। वे शुद्ध प्रकार से गायन और नर्तन नहीं कर पाए। तो यह बात देवराज इंद्र से भला कैसे छिपी रह सकती है। तो इस प्रकार उन दोनों का ध्यान भंग देखकर देवराज इंद्र को बड़ा क्रोध आया और वह इसका अपना अपमान समझने लगे। क्रोध के आवेश में आकर देवराज इंद्र ने उन दोनों को श्राप देते हुए कहा, अरे मूर्खों, तुम दोनों सच में पतित हो। तुम दोनों एक दूसरे में आसक्ति के कारण मेरी आज्ञा का भी उल्लंघन किया है। तो जाओ, मैं तुझे श्राप देता हूँ कि तुम दोनों मृत्युलोक में पति पत्नी बनकर पिशाच योनि में रहो। यह श्राप सुनकर माल्यवान और पुष्पवंती दोनों ही भय से कांपने लगे। उन्होंने उन दोनों ने देवराज इंद्र से क्षमा याचना की, किंतु श्राप भला मिट कैसे सकता था। अतः उन दोनों ने पृथ्वी पर पिशाच योनि में प्राप्त की। हिमालय की गुफाओं में रहने लगे। अपने पाप शरीर में यातनाओं का सहन करते हुए वे दोनों निवास करने लगे। आखिर एक दिन पिशाच योनि में रहते हुए माल्यवान ने अपनी पत्नी पुष्पवंती से कहा, आखिर हमने कौन से पाप कर्म किए हैं जो हमें यह पिशाच शरीर प्राप्त हुआ है। नरक की यातनाएं कठिन होती है, किंतु पिशाच योनि की यातनाएं भी अति दुखदाई है। हमें कोई न कोई उपाय अवश्य करना चाहिए जिसे हमें पिशाच योनि से मुक्ति मिल सके। इस प्रकार वे विचार कर ही रहे थे कि उन्हें भगवान vishnu की विशेष कृपा प्राप्त हुई और उन्हें यह अवसर प्राप्त हुआ। वह दिन था माघ मास के शुक्ल पक्ष की ekadashi. उस दिन उन दोनों ने ही अनजाने में इस व्रत का पालन किया। हिमालय की कंदराओं में अत्यंत ठंड के कारण उन्होंने उस दिन न तो फल खाया और न ही किसी जीव की हत्या की। उन्होंने उस दिन किसी प्रकार का सुख भोगने का प्रयास भी न किया। वे उस दिन संपूर्ण दिन और रात एक वृक्ष के नीचे बैठे रहे। आखिरकार रात्रि समाप्त हुई और सूर्योदय हुआ। देखिए, आखिर अज्ञानता में ही उन्होंने ekadashi व्रत का पालन किया था और रात्रि जागरण भी की थी। तो उस दिन उसे ekadashi व्रत के फलस्वरूप और भगवान श्री हरि के कृपा प्राप्त स्वरूप उन्हें अपना पूर्व दिव्य स्वरूप शरीर पुनः प्राप्त हुआ। उसके साथ ही उनकी चेतना में भी परिवर्तन आ गया। उन्हें अपने पूर्व जन्म की सारी घटनाएं भी याद आ गई। तभी आकाश मार्ग से एक दिव्य विमान प्रकट हुआ और वे पिशाच योनि से मुक्त हो गए थे। अलंकार से सुशोभित होकर वे दोनों अपने विमान में बैठकर वापस स्वर्गलोक आए। उन दोनों को अपने पूर्व शरीर में देखकर देवराज इंद्र को अत्यंत आश्चर्यचकित हुआ। उन्होंने माल्यवान से पूछा, यह चमत्कार कैसे हुआ? आप दोनों कैसे मेरे श्राप से मुक्त हुए? देवराज इंद्र के प्रश्न सुनकर माल्यवान ने उन्हें बड़े ही विनम्रता से बताया कि भगवान श्री हरि के कृपा से और जया एकादशी के फल से उन्हें यह चमत्कार हुआ और वे पिशाच योनि से मुक्त होकर पुनः अपना शरीर प्राप्त किया।
यह सुनकर देवराज इंद्र अत्यंत प्रसन्न हुए और उनका स्वागत किया। उन्होंने कहा, भगवान श्री हरि की कृपा पाने वाले सेवक उनके लिए भी पूजनीय हैं। तो इस प्रकार कथा का समापन करते हुए भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर से कहा, हे नृपश्रेष्ठ, प्रत्येक व्यक्ति को इस परम पावन जया एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। इसे करने से सभी यज्ञ एवं दान का फल प्राप्त होता है। इस एकादशी की कथा को मात्र श्रवण एवं पठन करने से व्यक्ति को अग्निष्टोम यज्ञ का फल प्राप्त होता है। तो यह थी जया एवं भौमी एकादशी की संपूर्ण व्रत कथा। शास्त्र कहता है, इस दिन किया गया कोई भी आध्यात्मिक कार्य जीवन को सफल बनाता है एवं मोक्ष प्रदान करता है। यदि आपने इस कथा का संपूर्ण श्रवण किया तो आपकी भी सारी मनोकामनाएं पूर्ण अवश्य होगी। इस तरह की और भी धार्मिक एवं पौराणिक कथाएं सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यह कथा आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें तथा कमेंट में जय श्रीमन नारायण अवश्य लिखें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।